बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। टीवी पर इन दिनों गौतम अदानी के इंटरव्यू की खूब चर्चा हो रही है। उन्होंने कह दिया कि एनडीटीवी की खबरें पहले की तरह ही स्वतंत्र रहेंगी, वो भरोसेमंद चैनल बना रहेगा। अब आप विचार कीजिए, एनडीटीवी की आज़ादी की बात कहां हो रही है? आज तक चैनल पर, जिसको इसी एनडीटीवी के संपादक एंकर ने, जो रवीश कुमार जिनका नाम है, वो अब तक उसको गोदी मीडिया बोलते रहे। आपको याद होगा, ये पंक्तियां आपने सुनी होगी, लश्कर भी तुम्हारा सरदार भी तुम्हारा, तुम झूठ को सच लिख दो अखबार भी तुम्हारा, इस दौर के फरियादी जाए तो जाए कहाँ, कानून भी तुम्हारा दरबार भी तुम्हारा। अब मोदी जी के जीतते ही 2014 में अंबानी ने मीडिया के क्षेत्र में बहुत बड़ा सौदा किया था। करीब 730 डॉलर में नेटवर्क 18 को खरीद लिया था। तब उस वक्त फोर्ब्स पत्रिका ने लिखा था कि क्या यह सौदा मीडिया की आज़ादी की मौत है? ये कोई नई बात नहीं है। पहले भी राजा महाराजा अपने पास भांड और चारण रखा करते थे जो उनकी वाहवाही करता रहता था। तख्त राज जो है उनको अगर सलामत रखना है तो मीडिया पर कब्जा जरूरी है। अब सवाल ये है कि राज जो कर रही है वो तो चुनी हुई सरकार कर रही है, फिर इन व्यापारियों को, अदानी जैसे या फिर अंबानी जैसे उद्योगपतियों को मीडिया पर कब्जा करने की आखिर जरूरत क्यों पड़ रही है, क्यों आन पड़ी? और न्यूज मीडिया से बरसों से जुड़े किसी भी जिम्मेदार व्यक्ति से अगर आप पूछ कर देख लीजिएगा कि क्या न्यूज चैनल या अखबार से उसके मालिक को कोई कमाई होती है, कोई फायदा होता है, कोई मुनाफा होता है, तो जवाब यही मिलेगा कि बड़े मुश्किल से इसका प्रबंधन हो पा रहा भाई, बड़े मुश्किल से मैनेज हो पा रहा है। सरकारी विज्ञापन या पार्टी के जो इनडायरेक्ट विज्ञापन अगर बंद हो जाएं तो कोई भी न्यूज़ चैनल चल ही नहीं सकता। यानी अगर ईमानदारी से खबरें चलाकर, जनता के ज़रूरी मुद्दे उठाकर, बिना किसी की लल्लो चप्पो किए अगर कोई चैनल चलाना चाहे तो चल ही नहीं सकता। तो फिर ऐसे घाटे में चलने वाले जिसका कोई लाभ ही नहीं है, ऐसे मीडिया को ये उद्योगपति खरीदेंगे क्यों भाई? दरअसल पिछले कई सालों के मीडिया व्यवहार और सेठों सरकारों का जो उसमें दखल आप देख रहे हैं, उसको देखकर आप एक बात तो समझ ही गए हैं कि और एक बात साफ भी हो गई है कि मीडिया का खर्चा बिना अनुदान विज्ञापन के सिर्फ दर्शकों के भरोसे तो चल ही नहीं सकता। और विज्ञापन जहां अपने उत्पाद के अच्छे प्रचार के लिए होते हैं, वहीं पर कुछ विज्ञापन अपने बुरे कामों को छुपाने के लिए भी होने लगे हैं भाई। उद्योगपति भी किसी राजनीतिक दल को चंदा देकर सरकार बनाने में मदद सिर्फ इसलिए ही करते हैं ताकि उनके धंधे का जो वो काला हिस्सा है वो छुपा रह सके। फिर ऐसे धन्ना सेठों और नेताओं की मिली भगत की ये जो कहानियां मीडिया में न आ जाएं, इसलिए मीडिया को भी भांड या चारण की तरह पालना पोसना पड़ता है। तो मीडिया का ये जो पालन पोषण अब तक जो इनडायरेक्टली होता था, पीछे से लंबे समय तक ये चला, लेकिन जब खेलों के खिलाड़ी खुलेआम बिकने लगे तो उद्योगपतियों ने भी सोचा कि जब फालतू के विज्ञापन देकर हमको ही इस मीडिया संस्थानों को पालना है तो क्यों ना सीधे-सीधे खरीद लिया जाए। कम से कम जो इनडायरेक्टली वाली जो झंझट है वो तो कम होगी, और हाँ, खबरों के बीच जो विज्ञापन की संख्या है वो भी कम हो जाएगी। क्योंकि जिस तरह पतंजलि के एड चलवा कर बीजेपी टीवी वालों को इनडायरेक्टली पैसे देती है, ठीक उसी तरह उद्योगपति भी अपने विज्ञापनों से न्यूज का जो रुख है वो मोड़ देते हैं। बाकी जिसको आप न्यूज़ चैनल समझते हैं ना, उनका निजी इस्तेमाल वैसा ही चलता रहता है। अब ये तो सही है कि पैसे का काम पैसा करता है, क्योंकि ज़िंदगी, परिवार, घर चलाने के साथ-साथ अखबार या चैनल चलाने के लिए भी पैसा तो लगता ही है। अब एनडीटीवी पूरी तरह से बिकने के बाद चर्चित पत्रकार रवीश कुमार अपनी ईमानदार छवि लेकर उससे बाहर आ गए और अपना निजी यूट्यूब चैनल शुरू तो कर दिया। जब टीवी चैनल में थे तो उनके पास एक बड़ी टीम हुआ करती थी। सभी के सहयोग से प्राइम टाइम नामक प्रोग्राम बनता था जो कि काफ़ी फेमस था। इसके पीछे जो ट्रैवलिंग है, रिसर्च है, कैमरा एडिटिंग, तमाम कामों के लिए टीम वर्क का हाथ होता था। अब सारा काम खुद ही करना पड़ रहा है, तो सुबह की सैर, टपरी की चाय, दिन के नाम लव लेटर लिखते हुए अपना वीडियो बना रहे हैं। अब पुरस्कार प्राप्त एक बड़ा नाम और सरकार पर सवाल उठाने वाले ईमानदार फ्रेम के साथ त्याग पत्र का जब उन्होंने ऐलान किया था, तब उनके YouTube को सब्सक्राइब करने वालों की होड़ लग गई थी। वामपंथियों के पत्रकार होने का टैग उन पर तो लगा ही था, तो वामपंथियों ने भी जो उसके समर्थक है उन्होंने खूब सब्सक्राइब किया और बेरोजगारों, दलितों की स्टोरी करते थे, इसलिए इन सब ने भी मिलकर दर्शकों की संख्या तीन मिलियन तक पहुंचा दी। आम लोगों का मानना यह है कि दर्शकों की संख्या जितनी ज़्यादा होगी, YouTube से कमाई उतनी ज़्यादा होगी, लेकिन ये थ्योरी उतनी सटीक नहीं है। सब कुछ जो है वो वीडियो कंटेंट पर ही निर्भर होता है। इसलिए रवीश भी अब अपने सब्सक्राइबर से चैनल को ज्वाइन करने की अपील कर रहे हैं, क्योंकि ज्वाइन जो ऑप्शन है वो निःशुल्क नहीं बल्कि सशुल्क होता है, इसके पैसे लगते हैं। और YouTube विज्ञापन से मिलने वाली जो राशि है वो उतनी नहीं होती जितना जिससे चैनल का जो बैकअप कर्मचारियों का जो पूरी टीम है उसको सैलरी, नियमित सैलरी दी जा सके। इसलिए ज्वाइन ऑप्शन, स्टार ऑप्शन और डोनेशन आदि की सहायता आवश्यक हो जाती है। अब आर्थिक समस्या तब और ज़्यादा होता, हो जाती है जब आप ईमानदारी से जनता के मुद्दों पर काम करने की सोच रहे हो।
एक नए YouTube चैनल को स्थापित करने के लिए और सर्व सुविधायुक्त स्टूडियो, इक्विपमेंट और साल भर की कर्मचारियों की सैलरी आदि मिलाकर कम से कम 30 लाख रुपए की ज़रूरत होती है। और अगर ईमानदारी से काम करने वालों के लिए ये जो बात है, ये रकम जुटाना बहुत मुश्किल होता है। ऐसे में पत्रकारों के पास दो ही रास्ते होते हैं, या तो वो ईमानदारी छोड़ दें या फिर पत्रकारिता छोड़ दें, क्योंकि धन्ना सेठ अगर सहारा देगा तो इशारा भी उसका ही चलेगा। तो फिलहाल जो पत्रकार YouTube पर ईमानदार हैं, कल को वो भी किसी के कर्जदार हो सकते हैं। अब YouTube चैनलों के बिकने यानी कि टेक ओवर कर लेने का दौर भी शुरू हो चुका है। एक YouTube चैनल बहुत बड़ा हुआ, लोकप्रिय भी हो गया, तो अब वो आज तक जैसे एक बड़े टीवी चैनल का हिस्सा बन गया। अब बीबीसी पर इंटरव्यू में रवीश भी कह रहे हैं कि इस्तीफा देने के बाद अब तक किसी बड़े मीडिया घराने से ने उनसे संपर्क नहीं किया। तो समझ लीजिए कि संभावनाएं तो वो भी तलाश रहे हैं। हो सकता है कि आगे चलकर वो भी किसी के हो जाएं, क्योंकि मीडिया अब भी सिर्फ कवर करता है, या यूं कहें कि कवर ढकने का काम करता है। तो बात ऐसी है, और आपको भी समझना चाहिए कि जो ये मीडिया है ये कितना मुश्किल काम है। ये अगर आप स्वतंत्र रूप से काम करना चाहते हैं, अगर आप निष्पक्ष रूप से काम करना चाहते हैं, तो थोड़ी मुश्किल तो होती है। बहुत बहुत धन्यवाद।